Hello everyone, welcome to allnextexam. आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है करने जा रहे हैं, जो कि है History से रिलेटेड। आपको पता है कि कई बार आपसे जो है वो History की कुछ important dates के बारे में पूछा जाता है कि फॉर एग्जांपल कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, या चौरा चौरी की घटना कब हुई थी, गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट जो कुछ डेट्स होती हैं, तिथियां होती हैं, वो मैं आपके सामने लेके आया हूँ। कुछ पंद्रह के लगभग कुछ तिथियां हैं, मैं उनके रिलेटेड फैक्ट भी आपको बताऊंगा कि किस तरह से वो इम्पोर्टेंट है और उस टाइम टाइम क्या हुआ था। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं आज की हमारी फर्स्ट जो हमारी तिथि है कि सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच। अब सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच को क्या हुआ था? हमें पता है कि उन्नीस सौ पाँच में हमारा बंगाल विभाजन हुआ था, तो उसके विरोध में क्या हुआ था, हमारा स्वदेशी आंदोलन चलाया था, जिसमें क्या हुआ था, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कर रहे थे। तो जो विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कर रहे थे उसकी शुरुआत कब हुई थी? वो हुई थी हमारे सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच को। क्या हुआ था इस दिन कि विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार। ठीक है, पेन कॉपी लेके साथ में ज़रूर बैठें, ठीक है, और साथ साथ में पॉइंट्स को नोट करते रहें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, अगला देखते हैं हम नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह। अब नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को क्या हुआ था? इस दिन नौ जनवरी को हम क्या मनाते हैं? प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। ठीक है, फॉरेनर्स डे मनाते हैं। इस दिन क्या हुआ था, हमारे महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को भारत लौटे थे। इसी दिन नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को क्या हुआ था, हमारे गांधी जी, महात्मा गांधी हमारे इंडिया जो हो लौट कर आए थे। ओके, अगला देखते हैं हम। और एक इस बार इस बार इस बार के हमारे जो नौ जनवरी को हमारे चीफ गेस्ट कौन थे? चंद्रिका प्रकाश संतोखी इस प्रकार इस साल के हमारे क्या थे, चीफ चीफ गेस्ट थे। अगला देखते हैं हम तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है ये, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। इस दिन क्या हुआ था, जलियांवाला हत्याकांड हुआ था। जलियांवाला बाग, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था हमारा? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, बैसाखी वाला दिन था। जनरल डायर ने क्या करा था, जो वहाँ पे सभा कर रहे थे लोग थे, उन पर अंधाधुंध गोलियाँ चलाने का आदेश जो था वो दे दिया था। और इसी की जांच के बाद क्या आया था हमारा, हंटर कमीशन आया था, जिसका विरोध जो है भारतवासियों ने काफ़ी जोर शोर से करा था। ठीक है, और क्या हुआ था हमारा, और इस इस जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद हमारे जो रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं, उन्होंने अपनी नाइटहुड की उपाधि, नाइटहुड नाइटहुड की उपाधि जो थी वो लौटा दी थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद जनरल डायर को क्या किया था, आज ही के दिन जैसे थर्टी फर्स्ट जुलाई 1930 के 1930 या 1940 को उधम सिंह ने जनरल डायर डायर को जो था वो मार दिया था। अगला देखते हैं, पाँच फरवरी 1922। आज पाँच फरवरी 1922 को क्या हुआ था? हमें पता है कि 1920 को हमारा क्या हुआ था, असहयोग आंदोलन, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो था वो स्टार्ट स्टार्ट हुआ था। ठीक है, इसके बाद क्या हुआ था, महात्मा गांधी जी ने केसर हिंद की अपनी उपाधि जो थी वो लौटा दी थी। तो 5 फरवरी 1922 को क्या हुआ था, हमारी चौरी चौरा की घटना हुई थी। इसमें क्या हुआ था कि यूपी के गोरखपुर में चौरी चौरा नामक एक जगह पर क्या हुआ था कि जो आंदोलनकारी थे उन्होंने एक पुलिस स्टेशन को जला दिया था। ठीक है, उसके बाद असहयोग आंदोलन जो था वो महात्मा गांधी जी ने वापस ले ली ले लिया था। अब 1922 को इस बार क्या हुआ था, इसका शताब्दी वर्ष मना मनाया गया। इस बार जो 100 वर्ष जो थे चौरी चौरा की घटना को हो गए, तो इस बार जो है इसका शताब्दी वर्ष मनाया गया। अगला देखते हैं हम 9 अगस्त 1925। अब 9 अगस्त 1925 को क्या हुआ था, इस दिन हुआ था हमारी काकोरी ट्रेन कांड हुआ था लखनऊ यूपी में। कौन कौन थे, कौन कौन इस काकोरी कांड में कौन कौन शामिल थे, राजेंद्र लाहिड़ी, राजेंद्र लाहिड़ी, दूसरे थे हमारे राम प्रसाद बिस्मिल, राम प्रसाद बिस्मिल, तीसरे थे हमारे चंद्रशेखर आज़ाद, चंद्रशेखर आज़ाद, और चौथे थे हमारे अशफाकुल्ला, अशफाकुल्ला खान जी थे हमारे। ठीक है, और इसमें सिर्फ हमारे जो चंद्रशेखर आज़ाद जी थे वो इस बार इससे मतलब बच गए थे, बाकी सभी जो वो पकड़ में आ गए थे। अगला देखते हैं 12 मार्च 1930। अब 12 मार्च 1930 को क्या हुआ था, साबरमती आश्रम से नमक तोड़ो का नमक तोड़ो कानून, जो हमारा नमक का कानून था उसको तोड़ने के लिए दांडी यात्रा शुरुआत की शुरुआत करी गई थी। और 12 मार्च से लेके कब तक चली थी, 6 अप्रैल 1930 को चली थी। अगला देखते हैं, अगला हमारा 5 मार्च 1931। अब 5 मार्च 1931 को क्या हुआ था, गांधी इरविन पैक्ट हुआ था। क्या हुआ था, गांधी इरविन पैक्ट हुआ था। उसके बाद क्या हुआ था, हमारे गांधी जी जो थे वो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुई थी उसमें जाने के लिए सहमत हो गए थे। क्वेश्चन आता है कि गांधी जी कौन से गोल मेज सम्मेलन में गए थे, तो कौन सा था, वो सेकंड वाला था। और भीमराव अंबेडकर जी वो तीनों गोल मेज सम्मेलनों में उन्होंने भाग लिया था। अगला देखते हैं 23 मार्च 1931। अब इस दिन क्या हुआ था, इस दिन शहीदी दिवस भी इस दिन मनाते हैं हम। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी को, इन तीनों क्रांतिकारियों को फांसी की सज़ा दी गई थी। इस दिन ये सारे शहीद हुए थे। ओके, अगला देखते हैं हम 24 सितंबर 1932 अब 24 सितंबर 1932 को क्या हुआ था? इस दिन हुआ था पूना पैक्ट हुआ था, पूना पैक्ट, ठीक है, पूना पैक्ट हुआ था। किसके बीच में हुआ था? महात्मा गांधी जी के बीच में और डॉक्टर अंबेडकर के जी के बीच में हमारा पूना पैक्ट हुआ था। इस टाइम जो थे महात्मा गांधी जी वो यरवदा जेल में बंद थे, ठीक है, और यरवदा जेल जो थी वो देश की पहली पर्यटन के लिए खोली गई जेल भी है, ठीक है। करंट से रिलेटेड कुछ ये इंपॉर्टेंट इसके साथ जुड़ा हुआ है। अगला देखते हैं आठ नौ अगस्त 1942 को क्या हुआ था। अब 1942 को क्या हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। भारत छोड़ो आंदोलन, इसको हम अगस्त क्रांति भी कहते हैं। और ऑपरेशन ज़ीरो आर, इसमें ऑपरेशन ज़ीरो आर भी इसी से रिलेटेड है। और हमारा क्रिप्स मिशन भी हमारा कब आया था? 1942 में हमारा क्रिप्स मिशन भी आया था। एक बार पत्नी यूपीएससी की कितनी किसमें क्वेश्चन पूछा था कि क्रिप्स मिशन को सबसे पहले रिसीव किसने करा था? तो उसको सबसे पहले रिसीव किसने करा था? हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने इनको रिसीव करा था। इरविन वहाँ से, अब देश जो था वो हमारा गुलाम था, तो उससे पहले जो भी निर्णय लिए जाते थे वो वहाँ पे इंग्लैंड में बैठ के, ब्रिटेन में बैठ के लिए जाते थे। तो वहाँ से जो कुछ भी वहाँ से डिसीजन होता था वो कुछ लोग लेके इंडिया में आते थे। तो उसी का एक तो ये था कि क्रिप्स मिशन, इसमें यह था कि भारत जो था वो वर्ल्ड वार टू में अंग्रेज़ों का साथ दे। अगला देखते हैं 12 सितंबर 1946। अब 1946 को क्या हुआ था? इसमें थे, इसमें कैबिनेट मिशन, इसलिए कैबिनेट मिशन जो था वो इंडिया में आया था कि इंडिया को जो, जो है वो कैबिनेट बनाने का अधिकार दे दिया जाएगा। अगला तीन जून 1947, तीन जून 1947 को क्या हुआ था? हमारा माउंटबेटन घोषणा हुई थी, माउंटबेटन प्लान आया था तीन जून उन्नीस सौ पैंतालीस को, उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। अब एक पीछे मैं आपको इसमें बताता हूँ कि बारह दिसंबर उन्नीस सौ तेरह दिसंबर उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी सिक्स को एक और क्या हुआ था कि हमारा जो संविधान सभा की पहली बैठक भी हुई थी बारह दिसंबर। यहाँ पे छोटी सी करेक्शन है, यहाँ पे जो हमारा कैबिनेट मिशन जब आया था वो कब आया था हमारा ट्वेंटी फोर मार्च, कितना कब आया था? ट्वेंटी फोर मार्च को कैबिनेट मिशन जो था वो आया था। और तेरह दिसंबर उन्नीस सौ फोर्टी सिक्स को क्या हुआ था, हमारे संविधान हमारी बैठक हुई थी, ठीक है, जिसमें प्रस्तावना का प्रस्ताव रखा गया था, वही प्रस्तावना बाद में हमारा प्रियम्बल बना। अगले हमारा तीन जून 1947 को क्या हुआ था, मैंने आपको बताया कि माउंटबेटन प्लान आया था कि भारत को फ्री कर देंगे, इंडी मतलब इनको इंडिपेंडेंस जो है वो दे देंगे। अगला देखते हैं 18 जुलाई 1947 को क्या हुआ था। 18 जुलाई 1947 को स्वतंत्रता अधिनियम आया था। क्या आया था? स्वतंत्रता अधिनियम।
ठीक है, अठारह जुलाई 1947 को स्वतंत्रता अधिनियम आया था, ठीक है। उसके बाद पंद्रह अगस्त 1947 को ऑफिशियल डेट जो थी हमारी इंडिपेंडेंस की, वो इंडिपेंडेंस कर दिया गया। लेकिन कब आया था अधिनियम, कब आया था वो? अठारह जुलाई 1947 को आया था। अब 26 नवंबर 1949, ये तो हमें सबको पता है कि ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डे इस दिन मनाया जाता है। इस दिन जो था, जो हमारी जो डेट है हमारे प्रियम्बल में लिखी गई है, वो हमारी यही डेट लिखी गई है, ठीक है, 26 नवंबर 1949 को। और हमारा 25 जनवरी, 26 जनवरी हमारा 1950 को हमारा क्या हुआ था, गणतंत्र दिवस मना लिया गया था। ये थे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स। I think आपको वीडियो थोड़ी सी पसंद ही आई होगी, क्योंकि ये थोड़ा मैंने ज़्यादा इसमें डिटेल लिखा लिखा नहीं था, मैंने ऐसे डिटेल देने की कोशिश करी। अब जिन्होंने जो नोटबुक लेकर बैठे होंगे उन्होंने तो ज़रूर कुछ ना कुछ नोट करा होगा। मेरी मेरा मोटिव है आपको थोड़ा सा वो करवाना, थोड़ा सा अवेयर करवाना कि किस तरह से क्वेश्चन पेपर आते हैं, ठीक है। पढ़ना तो सभी ने अपना अपना ही होता है, ठीक है। I think this is all for today. अब कल को किस किस टाइप की आपको वीडियो चाहिए वो प्लीज़ आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो कैसे लगी है वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को करें subscribe. Thank you and have a nice day.